लेकिन थोड़ी समझदारी के साथ बैटिंग करते हैं। वहाँ पे टारगेट फिर सोचते हैं 115 का, 120 का, वो इससे ऊपर हो जाए तो बोनस है। ऐसा माइंड लगा ही नहीं है। तेरह से चौदह मैच हो गए ईशान किशन के, छत्तीस हाईएस्ट है, तो बड़ी बात है इंडियन टीम में इतना लंबा चांस मिल जाना। तो मेरे ख्याल से लाइन में बहुत से विकेट कीपर लगे हुए हैं, अब देखना पड़ेगा। इंग्लैंड साउथ अफ्रीका की सीरीज शुरू हुई है, वो भी साउथ अफ्रीका ने इंग्लैंड से सीरीज जीत ली है। पहले मैच में आप देखें टू नाइन्टी एट रन्स इंग्लैंड से चेज नहीं हुए, डेढ़ सौ पे एक आउट था उन्नीस बीस ओवरों में और इक्कीस रन से वो मैच जीत गए साउथ अफ्रीका। कमाल की विक्ट्री है, कमाल की बैटिंग हुई है ए, ए, मिलर की तरफ से। रसी वेंडर डूसू पहले मैच की जो सेंचुरी बनाई है उसने, उसके बाद फिर इंग्लैंड की तरफ से बड़ी ज़बरदस्त फॉर्म नज़र आई है जेसन रॉय की, और उसके बाद मिलान ने रन्स किए हैं, लेकिन हैरानगी हुई है कि रन्स चेज नहीं कर सके। इंग्लैंड की वो टीम है जो वाइट बॉल क्रिकेट में दुनिया में डोमिनेट कर रहे हैं। दूसरे मैच में पहले बैटिंग की है, थ्री हंड्रेड फोर्टी टू रन्स बनाए हैं और वो भी चेज़ करवा लिए हैं। उसके बाद फिर बैटिंग में जैसे रन्स किए हैं बटलर ने, हैरी ब्रूक ने एक बड़ा टारगेट लगा के दिया, ऊपर से जल्दी आउट हो गए थे, जेसन रॉय भी आउट हो गया था नौ रन्स पे, मिलान भी बारह रन्स पे आउट हो गया था, बैक डकेट बीस रन्स पे, फिर हैरी ब्रूक ने एटी रन्स बनाए हैं सेवेंटी फाइव बॉलों पे। ये इसकी बारी मज़ा आता है देखने का और बड़ी दलेरी के साथ खेल रहा होता है और रन्स करने का। जब पाकिस्तान भी आया था PSL में हमने देखा था, तरीका आता है इसको रन्स करने का। और, और बटलर ने 94 रन्स बनाए हैं, कमाल का बैट्समैन है, कमाल का प्लेयर है। मोइन अली ने 51 रन्स बनाए हैं और 342 रन्स बनाए हैं और दो विकेट नोकिया ने ली है। एक अच्छी मेरे ख्याल से बॉलिंग, लेकिन रबाडा ना खेल रहा हो, फिर मंगाला ना खेल रहा हो जिसने पहले मैच में तीन आउट किए, मैच जितवाया साउथ अफ्रीका को। उसके बाद फिर Bavuma ने क्या कमाल की बैटिंग की है यार, मज़ा आया बैटिंग देखने का। 109 रन उसने बनाए हैं, 31 रन डीकॉक ने बनाए हैं, रसी ने पहले मैच में सेंचुरी 38 रन बनाए हैं और एडम मार्करम ने जैसे तीन आउट हो गए थे, Bavuma जैसे सताईसवें अट्ठाईसवें ओवर में आउट हुआ था, वहाँ पे मैच इंग्लैंड के हाथ में था जब मैं देख रहा था, लेकिन मार्करम ने आके क्या कमाल की बैटिंग की है, 49 रन्स पे आउट हो गया, लेकिन अच्छे टाइम पे विकेट मिल गई थी, लेकिन इसने जो बैटिंग करके दिखाई है, नज़र आ रहा था कि कोई बैट्समैन या जिसको गेम अवेयरनेस है उस हिसाब से खेल रहा था।
और उसके बाद फिर आ, क्या नाम है, क्लासिक्स ने 37 रन बनाए हैं, ये सेट हुआ हुआ कमाल का विकेट कीपर बैट्समैन है। फिर मिलान आपको पता, Miller sorry 58 run not out 37 बॉलों में, जैक्सन ने 32 रन 19 बॉलों पे, ये पार्टनरशिप ने मैच जितवा दिया। ऐसे फिर सीरीज़ भी जीत गए हैं। मैं समझता हूँ कि कमाल की सीरीज़ जीतते हैं, कमाल की बैटिंग बवुमा ने की है। क्या दिखाया कि प्लेयर्स को जितना क्रिटिसाइज़ किया है इतना बनता नहीं है जैसा वो प्लेयर है, लेकिन डिलीवर नहीं हो रहा था। लेकिन कल जो उसने बैटिंग करके दिखाई है पूरी दुनिया को हैरान कर दिया, इतना बड़ा टोटल चेज किया। उसके बाद फिर बॉलिंग में आप देखें ऑलिव ने सिर्फ दो विकेटें ली हैं और 72 रन हुए हैं। आदिल रशीद को पहले मैच में भी रन हुए हैं, दो विकेटें ली हैं, और सैम करन ने पहले मैच में तीन विकेटें ली हैं और एक विकेट ली। ऐसे इंग्लैंड टीम मैच लॉस कर गई है, सीरीज़ लॉस कर गई है। कमाल की विक्ट्री है साउथ अफ्रीकन क्रिकेट के लिए, जीत बड़ी ज़रूरी थी, बैट्समैनों ने पूरा कंट्रीब्यूट किया। मैंने पहले मैच में हैरान हुआ हूँ कि 298 रन इंग्लैंड टीम चेज़ नहीं कर सकी। आ कल के मैच में 342 रन बनाए हैं तो वो चेज़ करवा लिया, क्योंकि बॉलिंग वो नहीं थी उनके पास, मार्क वुड जैसी बॉलिंग और उसके बाद डेविड विली नहीं खेला। आप देखें कि इस वजह से आप <clears throat> बॉलिंग वाइट बॉल में समटाइम ऐसी लगती है कि ये बॉलिंग किसी टीम को आउट नहीं कर सकेगी या डिफेंड नहीं कर सकेगी। तो ऐसी कल बॉलिंग लाइनअप लगी है इंग्लैंड टीम की। पांच मैच लगातार वो ओडीआई के हार गए हैं, तो यही आप कह सकते हैं कि सिर्फ फ़र्क क्या आ रहा है, बॉलिंग का आ रहा है, जो मिडल में आके आउट करके नहीं दे रहे, नए बॉल के साथ आउट करके नहीं दे रहे। वॉक्स जैसे बॉलर्स खेल रहे हो, छः ओवरों में साठ हो गया हुआ था। तो इसलिए आप देखें कि एक अच्छी क्रिकेट, मज़ेदार क्रिकेट, कि इतना बड़ा टारगेट जो आज पहले कोई करता था तो ऐसे लगता था ये कौन करेगा, लेकिन कितनी आसानी के साथ, प्लानिंग के साथ चेज़ किया साउथ अफ्रीका ने। कल दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला गया, इंडियन टीम ने जीता। 99 रन्स का टारगेट था, लेकिन 20वें ओवर में हुआ एक बॉल पहले, और ऐसे सीरीज लेवल हो गई है और स्ट्रगल करती हुई इंडियन टीम नज़र आ रही है। बॉलिंग में तो लास्ट मैच में आप देखें लास्ट ओवर की वजह से ये आप सीरीज़ लेवल हुई है, लेकिन वो लास्ट ओवर में सताईस ना होते तो शायद कल का मैच जीत के Indian team New Zealand team से सीरीज़ ही जीत लेती। लेकिन मेरे ख्याल से अब मज़ा आएगा तीसरे मैच में देखने का। न्यूजीलैंड ने अच्छी फाइट बैक की है। इवन कल के मैच में आप देखें 99 रन बनाए हैं, उसके बावजूद लास्ट ओवर तक लेके गए हैं। ये टीमें होती हैं जो बड़ी प्रोफेशनल टीमें होती हैं, गिव अप नहीं करती। बैटिंग में नहीं है तो बॉलिंग में ऐसा डिलीवर करके दिया, बैटिंग में कदरे बेहतर कर सकते हैं। पहले चार बैट्समैन न्यूजीलैंड टीम के ऐसी पिच पे रिवर्स स्वीप मारते हुए आउट हुए, एक रन आउट हो गया।
तो आप पिच को पढ़ लेते हैं किस टाइप की पिच है, कितना टारगेट होना चाहिए। ये नहीं कि एक आजकल की टी ट्वेंटी में है कि 180 या 200 के करीब ही करना है, लेकिन उस पर होता है जहाँ पिच अलाउ कर रही हो। कल के मैच में पिच अलाउ नहीं करी थी, स्पिनर्स को अलाउ करी थी कि वो मुश्किल में रखे बैट्समैन, और मुश्किल में रहे भी हैं दोनों टीमों के बैट्समैन, लेकिन थोड़ी समझदारी के साथ बैटिंग करते हैं। वहाँ पे टारगेट फिर सोचते हैं 115 का, 120 का, वो इससे ऊपर हो जाए तो बोनस है, ऐसा माइंड लगा ही नहीं है। तो मेरे ख्याल से ऐसा सोचना समटाइम ऐसी पिचेस आ जाती है, और इसमें ठीक है आजकल की टी ट्वेंटी की क्रिकेट में ऐसी पिचेस देखी नहीं जाती, मुश्किल होती है। लेकिन आप जब बड़े इवेंट में जाते हो, किसी एक मैच में ऐसी पिच आ जाती है या ऐसी पिच आ जाती है ब्रेक वाली, या ऐसी पिच आ जाती है जहाँ फास्ट बॉलर्स डोमिनेट कर रहे होते हैं, एक्स्ट्रा बाउंस एक्स्ट्रा सीम हो रहा होता है, मुश्किल होती है। तो उसके लिए तैयारी बड़ी ज़रूरी होती है। तो इसलिए मेरे ख्याल से कभी कभार ऐसी पिच पे मैच हो जाए तो थोड़ा मेरे ख्याल से बैट्समैनों के लिए ज़रा चैलेंजेस होते हैं, उसको कैसे एक्सेप्ट करते हैं, कैसे लेके चलते हैं। और बाकी बैट्समैन आपको पता है कि उन्नीस रन मिचेल सैंटनर ने बनाए हैं, माइकल ब्रेसवेल ने चौदह बनाए हैं, चौदह ही ग्रैंड फिलिप्स ने बनाए, वो भी रिवर्स स्वीप मारते हुए। लेकिन स्ट्राइक रेट सबका ऐसा था क्योंकि स्पिनर्स डोमिनेट कर रहे थे। हार्दिक पांड्या एक विकेट, सब ने एक एक विकेट ली है, दो विकेटें सिर्फ लिया। अर्शदीप सिंह ने दो ओवर की हैं, सात रन दिए हैं, लग रहा था ये नहीं खेलेगा। और चाहल खेला दो ओवरों में चार रन, दीपक हुड्डा चार ओवरों में सत्रह रन एक विकेट, और <clears throat> मावी ने एक ओवर किया ग्यारह हुआ। लेकिन खैर इतना भी ऐसी टीम को आउट करना, पहला मैच जीते हुए हैं तो एक अच्छी बॉलिंग, पिच के मुताबिक बॉलिंग ज़बरदस्त, लेकिन बैटिंग में वैसी परफॉर्मेंस नहीं नज़र आई। कंटिन्यू बैट फॉर्म पहले तीन बैट्समैनों के तेरह से चौदह मैच हो गए ईशान किशन के, छत्तीस हाईएस्ट है, तो बड़ी बात है इंडियन टीम में इतना लंबा चांस मिल जाना। तो मेरे ख्याल से लाइन में बहुत से विकेट कीपर लगे हुए हैं, अब देखना पड़ेगा। 200 ठीक है वनडे में किया, वहाँ पे आजमाएं खिलाएं उसको। शुभमन गिल को देखना पड़ेगा कि आप टेस्ट मैच और ओडीआई क्रिकेट में इतना ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं, इस क्रिकेट में परफॉर्म ना हो हुआ एक आधे और मैच में अगर खेला तो तो कॉन्फिडेंस नीचे ना चला जाए, वहाँ से भी फिर वो सोच सोच के वहाँ का कॉन्फिडेंस ना लूज़ कर जाए। तो इसलिए इस प्लेयर्स को आप ज़रूर ले आए टी ट्वेंटी में, अभी थोड़ा सा इस फॉर्मेट से थोड़ा सा दूर रख लेंगे, मेरी राय है। बाकी इंडियन टीम बेहतर समझती है, तो इस प्लेयर्स को बचाएं, बड़ा ज़बरदस्त प्लेयर है। राहुल भी लंबा क्या नाम है टाइम मिल गया, इतने मैचेस मिल गए हैं। डग आउट में पृथ्वी शॉ बैठा हुआ, बड़ी गजब की उसने फॉर्म दिखाई हुई है। आईपीएल में आप देख लें और रणजी ट्रॉफी में देख लें, तो उसको ज़रूर मौका मिलना चाहिए। सूर्या कुमार यादव ने मैच जितवाया, अगर कैच ना छूटता या सेकंड लास्ट ओवर में फर्गसन को बाउंड्री ना लगती तो लास्ट ओवर में आठ दस स्कोर करने बड़े मुश्किल हो जाने थे। और 26 रन बनाया इकतीस बॉल खेल के, वाशिंगटन सुंदर रन आउट हो गया। हार्दिक पांड्या, देखिए पिच ऐसी थी अलाउ ही नहीं कर रही थी। और पंद्रह रन हार्दिक पांड्या ने बीस बॉलों पे, इतनी स्लो बैटिंग सूर्या कुमार यादव हार्दिक पांड्या की तरफ से कभी नहीं देखी, लेकिन सिचुएशन डिमांड कर रही थी, उसके मुताबिक वो खेल रहे हैं। बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग आप कह सकते हैं, मुश्किल आप कह सकते हैं कि क्या वो 99 रन लास्ट ओवर में किए हैं, लेकिन वो भी मेरे ख्याल से ठीक ठाक मेहनत करनी पड़ी इंडियन टीम को जीतने के लिए। एक बॉल पहले जीते हैं। बॉलिंग में देखें माइकल ब्रेसवेल कैसे एकदम से टी ट्वेंटी में एक अलग ही बॉलर लग रहा है और क्या कमाल की उसने बॉलिंग की है। चार ओवर तेरह रन एक विकेट। उसके बाद डफी ने एक ओवर की आठ हुआ और बाकी सोडी ने चौबीस रन दिए चार ओवरों में ऐसी पिच पे। और मिचेल सैंटनर आपको पता है कि कमाल का बॉलर है, बीस रन ये विकेट नहीं ले सका, लेकिन छः विकेटों से मैच जीते हैं। लेकिन छः विकेटें अगर हाथ में हो तो इतना लंबा जाता नहीं है मैच। लेकिन खैर अच्छी विक्ट्री, ज़बरदस्त क्रिकेट खेल रहे हैं। फर्स्ट थ्री बैट्समैनों का परफॉर्म करना बड़ा ज़रूरी है।